हेलो बच्चों, वेलकम। ये हमारा फोर्थ क्लास है जर्नी ऑफ स्ट्रेट लाइन और सर्कल का। लास्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक पहुँच चुके थे। आज से क्लास में हम लोग ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट से स्टार्ट करने वाले हैं। तो आओ देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट क्या है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखो कैसे होगा, पहले पढ़ लेते हैं सवाल, ठीक है। The slope of the line of the straight line through the point three comma two is three by four. मतलब एक स्ट्रेट लाइन होगा कोई जो कि point A three comma two, जो पॉइंट ए है जिसका कोऑर्डिनेट थ्री कॉमा टू है, उससे स्ट्रेट लाइन पास कर रहा है और स्ट्रेट, इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप ना थ्री बाय फोर दिया हुआ है, है ना। स्ट्रेट लाइन का स्लोप कितना दिया हुआ है, थ्री बाय फोर दिया हुआ है। Okay, find the coordinate of the point on the line that are five units away from A. मतलब इस स्ट्रेट लाइन पे एक पॉइंट फाइंड आउट करना है जिसका एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करना है जिसका डिस्टेंस इस दिए गए पॉइंट से पाँच यूनिट पे है। मतलब पाँच स्क्वायर, सॉरी स्क्वायर नहीं होगा, पाँच यूनिट होगा, है ना। डिस्टेंस है तो स्क्वायर कैसे हो गया, तो पाँच यूनिट डिस्टेंस पे होगा। तो देखो मान लेते हैं अगर स्ट्रेट लाइन ये होगा, ठीक है, स्ट्रेट लाइन ये होगा, मान लो कहीं पे एक पॉइंट है ए जिसका कोऑर्डिनेट क्या है थ्री कॉमा टू। अच्छा, इस लाइन का स्लोप कितना है, स्लोप मतलब ये टेन थीटा है, टेन थीटा कितना दिया हुआ है, थ्री बाय फोर दिया हुआ है, ठीक है। टेन थीटा कितना दिया हुआ है, थ्री बाय फोर दिया हुआ है। तो इस स्ट्रेट लाइन पे एक पॉइंट निकालना है। मान लेते हैं लेट से that point is, मान लो वो पॉइंट है अपना P x one y one, ठीक है ना। पी क्या मान लेते हैं, एक्स वन वाई वन हमें निकालना है। अच्छा, तो ये, ये जो डिस्टेंस कितना होगा, फाइव यूनिट डिस्टेंस होगा। ऐसा तो नहीं है कि वो हमेशा ए के राइट साइड ही होगा, ए के ऊपर ही होगा, हो सकता है वो पॉइंट ए के नीचे भी होगा, ऐसा भी तो हो सकता है। तो मान लेते हैं ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्यू मान लो, ये क्या है अपना एक्स टू वाई टू, हो सकता है ना। तो इस सवाल के ना दो आंसर होंगे, दिख ही रहा है दो आंसर होगा। ए, अब ऐसा तो नहीं बोल रहा, बोल रहा है कि राइट साइड या लेफ्ट साइड, तो अगर ए यहाँ है तो पाँच यूनिट ऊपर भी हो सकता है और पाँच यूनिट नीचे भी हो सकता है। तो ये भी अपना कितना है, पाँच यूनिट है। तो इस सवाल को कैसे करेंगे देखो समझते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए ध्यान रखना, इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए हम लोग स्ट्रेट लाइन का पैरामीट्रिक इक्वेशन यूज़ करते हैं। क्या बोला मैं, ऐसे इस, कैसे किस टाइप का सवाल, एक लाइन दिया हो उस पर कोई पॉइंट हो और किसी दिए गए डिस्टेंस पे एक दूसरा पॉइंट निकालना हो, तो हम लोग क्या करते हैं, पैरामेट्रिक फॉर्म यूज़ करते हैं। आ रही है बात समझ में? Parametric form of straight line, parametric form of straight line क्या होता है वो हम लोग एक बार रिवाइज करते हैं। देखो ये स्ट्रेट, अच्छा इस सवाल को करवाने का क्या अपना टारगेट था कि अपना पैरामेट्रिक फॉर्म रिवाइज हो जाए। <clears throat> किसी स्ट्रेट लाइन पे मान लो लेट से कोई पॉइंट है ए, चलो यही मान लेते हैं ए है, जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन, और इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप है, मान लेते हैं इसका स्लोप है m equal to tan theta, इसका स्लोप होता है, है ना। तो जो पैरामेट्रिक फॉर्म होता है ना वो होता है x minus x one upon cos theta equal to y minus y one upon sine theta, है ना, इक्वल टू आर। अब बात है कि सर ये आर क्या होता है, ये जो आर है ना, मान लो पी, पी पॉइंट है, देखो किसी भी स्ट्रेट लाइन का जब हम इक्वेशन लिखते हैं ना तो उस पर एक आर्बिट्रेरी पॉइंट लेना पड़ता है। कौन सा point? Arbitrary point. Arbitrary point का मतलब इस, इस स्ट्रेट लाइन पे कोई भी मूविंग पॉइंट या कोई भी पॉइंट, तो वो मान लो एक्स कॉमा वाई है, है ना। तो ये जो, अ, आर है ना, ये डिस्टेंस है, distance between X Y and X one comma Y one है, है ना। ये क्या है डिस्टेंस बिटवीन, ये आर क्या है, डिस्टेंस बिटवीन एक्स वाई और X one comma Y one है आर। हो सकता है वो पॉइंट, अब समझो, देखो ये इक्वेशन ये भी हो सकता है या कहीं कहीं आपको ऐसा भी लिखा मिलेगा X one minus X upon cos theta equal to Y one minus Y upon sine theta equal to R. तो फिर क्या फ़र्क आया, देखो इसमें हम एक्स माइनस एक्स वन किए हैं, इसमें एक्स वन माइनस एक्स किए हैं। कहने की ये मतलब है जो ऊपर होगा ना उसको प्लस में रखना और जो नीचे होगा उसको माइनस में। मान लो पी यहाँ पे होता, अपॉन नीचे होता, अपॉन नहीं नीचे होता, है ना, ए के नीचे होता तो ये यूज़ करते हैं। अब बात आती है कि सर हम कैसे पता करेंगे वो पॉइंट तो अननोन है, ऊपर है या नीचे है, आपको ज़रूरत भी नहीं है पता करने की। आप तो दोनों कोऑर्डिनेट दोनों मानते हुए निकाल देना, ऊपर भी मानते हुए निकाल देना। आर डिस्टेंस तो इधर भी हो सकता है, अगर आर मान लो फाइव है जैसे इस सवाल में है, इधर भी फाइव, जैसे मेरे से पाँच मीटर डिस्टेंस पे कोई है, जैसे मान लो आगे पीछे की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, राइट और लेफ्ट की बात कर रहा हूँ बस, तो इधर भी कोई हो सकता है या इधर भी कोई हो सकता है, ऐसा तो नहीं बोल रहा है कि राइट साइड या लेफ्ट साइड। उसी तरह यहाँ पे सिर्फ पाँच यूनिट डिस्टेंस पे कह रहा है, किधर है ये नहीं बोल रहा है, है ना, ऊपर या नीचे। तो यही कंसेप्ट हम ये फंडा यहाँ यूज़ करेंगे और करेंगे। अब बात है सर ये कॉस थीटा और साइन थीटा क्या होता है। देखो ये जो थीटा होता है ना, इंक्लिनेशन ऑफ लाइन होता है, यही टेन थीटा वाला थीटा है। तो टेन थीटा अगर पता है तो साइन थीटा और कॉस थीटा भी निकल जाएगा। एक चीज़ यहाँ पे नोट करके रखना, अगर आपका स्लोप निगेटिव दिया रहेगा ना, जैसे मान लो टेन थीटा मान लेते हैं थ्री बाय फोर दिया होता, थ्री बाय फोर दिया होता, तो आप क्या करना, कॉस थीटा को निगेटिव में लिखना बट साइन थीटा को पॉजिटिव में लिखना। मेरे कहने का मतलब है हमेशा साइन थीटा को पॉजिटिव में रखना है, कॉस थीटा को क्या रखना, निगेटिव में रखना। आ रही बात समझ में? चलो देखते हैं। अच्छा ऐसा क्यों, जो स्लोप होता है ना टेन थीटा, उसमें थीटा जो होता है इंक्लिनेशन होता है, उसकी वैल्यू जीरो से वन एट्टी होती है। तो टेन थीटा निगेटिव कब होगा? जब थीटा की वैल्यू नब्बे से एक सौ एक वन एट्टी लाई करेगा, नाइन्टी से वन एट्टी, तो नाइन्टी टू वन एट्टी तो कॉस भी निगेटिव होता है, बट साइन पॉजिटिव होता है, तो साइन हमेशा पॉजिटिव लेना, और कॉस का जो होगा, कॉस का जो साइन डिसाइड होगा वो टेन को देख के होगा। टेन अगर निगेटिव तो कॉस भी निगेटिव, टेन अगर पॉजिटिव तो कॉस भी पॉजिटिव। यहाँ तक फंडा क्लियर हुआ। अब इसको रफ करते हैं, ये अगर लिखना है तो लिख लो, ठीक है। और ये चीज़ अगर लिखना है तो आप लिख लो कॉपी पे, जो कॉस थीटा का साइन होगा वो टेन थीटा पे डिपेंड करेगा और साइन थीटा हमेशा पॉजिटिव होगा, ये लिख लो आप कॉपी पे, फिर ये रफ करके करते हैं। तो देखो यहाँ से ना टेन थीटा पता है, तो ये क्या है अपना परपेंडिकुलर और ये क्या है अपना बेस, तो हाइपोटेनस क्या होगा, under root P square plus B square. तो इसको सॉल्व करोगे तो आपको एच की वैल्यू थ्री का स्क्वायर नाइन, बी का स्क्वायर सोलह, नाइन प्लस सोलह ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट फाइव, तो हाइपोटेनस आपका कितना आ गया फाइव। टेन पॉजिटिव तो कॉस भी पॉजिटिव, तो यहाँ से कॉस थीटा कितना हो जाएगा four by five. Cos theta होता क्या है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, और साइन थीटा क्या हो जाएगा थ्री बाय फाइव, है ना, ये हो गया। तो इस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन <coughs> देखो, अगर हम फॉर पी के लिए करते हैं, फॉर पी, पी ऊपर है तो x one minus three upon four by five upon cos theta होता है ना, तो four by five equal to y one minus क्या करेंगे, y one minus two upon sine theta, sine theta क्या है three by five equal to r. R होता है इन दोनों पॉइंट जो यहाँ पे पॉइंट लिए हैं ना उनके बीच का डिस्टेंस, और उनके बीच का डिस्टेंस देखो फाइव दिया हुआ है, पाँच ले, ले लिए। अब एक बार ना एक्स वाला इक्वेट करो इससे और एक बार वाई वाला इक्वेट करो, एक्स वन और वाई वन की वैल्यू आ जाएगी। पहले वाले को इक्वेट करेंगे तो x one minus three, x one minus three upon four by five equal to five हो गया। तो यहाँ से हो जाएगा x one minus three equal to five into four by five, तो फाइव फाइव कैंसिल हो गया, तो एक्स वन की वैल्यू हो गई सेवन, है ना। एक्स वन की वैल्यू कितनी आ गई सात, सेवन। ओके, अब वाई वाला करो, वाई वाला क्या होगा, y one minus two upon three by five equal to five. तो वाई वन की वैल्यू देखो ये इधर आएगा तो five five cancel, three three plus two five, तो एक पॉइंट क्या आ गया, ये पी आ गया अपना सात कॉमा पाँच। आ रहा है समझ में? ये लिखो, फिर हम लोग क्यू निकालते हैं। क्यू में कुछ नहीं करेंगे, इसको उल्टा कर देंगे, बस हो जाएगा। लिखो, तो क्यू के लिए करते हैं, क्यू क्या है, फॉर क्यू लिखते हैं, फॉर क्यू देखो इस पर ये ऊपर है तो three minus x two upon x के अपॉन में कॉस थीटा, तो cos theta four by five equal to two minus y two upon sine theta three by five equal to five हो गया। तो इसको इधर लेके जाओ, three minus x two equal to five into four by five, five five cancel, तो हो जाएगा अपना एक्स टू को उधर ले जाओ तो three minus four that is equal to minus one, ठीक है ना। एक्स टू किसके इक्वल आ गया, माइनस वन के। सिमिलरली जब हम इसको इक्वेट करेंगे तो two minus y two equal to five, ये इधर आएगा तो three by five, five five cancel, तो वाई टू को उधर लेके चले जाइए तो two minus three equal to y two, तो वाई टू की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन, है ना। तो क्यू का कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट क्या आ गया, क्यू आ गया minus one comma minus one. तो ऐसे दो पॉइंट पॉसिबल होंगे, इस क्वेश्चन के दो आंसर हो गए। एक पॉइंट क्या होगा सेवन कॉमा फाइव और दूसरा पॉइंट क्या होगा minus one comma minus one, है ना। ऐसे कोई करते हैं इस क्वेश्चन को, चलिए लिख लीजिए। नाउ देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ये आप लोग का होमवर्क है, मुझे कमेंट करके इसका आंसर देना, ये अपना होमवर्क है। ये क्वेश्चन नहीं बताऊंगा, सवाल पढ़ो, ये वैसा ही सवाल है जो हम लोग ऐसा क्वेश्चन पहले कर चुके हैं। ये सवाल कब आया हुआ है, मेंस दो हज़ार ग्यारह में आया हुआ है, जो ए I triple E पहले कहलाता था, टू थाउजेंड इलेवन में आया हुआ है। ये सवाल वैसा ही है जो हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव किए थे। क्वेश्चन नंबर फाइव जैसा ही ये क्वेश्चन है। जो बच्चे वीडियो स्टार्टिंग से देख रहे होंगे वो समझ गए होंगे क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। नहीं भी देख रहा है तो एक बार जाके देख लो और फिर करो, या फिर इसका सॉल्यूशन मैं नहीं बता रहा हूँ, कमेंट करके आंसर बताना। सेम क्वेश्चन है, बस उस सवाल में यहाँ पे वन नाइन है, उस सवाल में यहाँ पे वन दिया हुआ था, सेम कंसेप्ट, सब कुछ सेम है, ठीक है। तो इसका आंसर बताइएगा आप लोग, करिए, फिर हम लोग ट्वेंटी थ्री करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री करते हैं। Twenty three question number A I triple E two thousand eight में आ चुका है। देखो सर्कल से ये सवाल है। क्वेश्चन में है the equation of the tangent to the circle this, एक सर्कल का इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है। The equation of the tangent to the circle this which makes equal intersect intercept on the coordinate axis. मतलब <coughs> सॉरी, इस क्वेश्चन में ना टेंजेंट का इक्वेशन निकालना है। एक कोई सर्कल है, ठीक है, उस पे टेंजेंट जो है, टेंजेंट का इक्वेशन निकालना है, इस लाइन का इक्वेशन निकालना है, इस लाइन का इक्वेशन निकालना है, ठीक है। और ये जो लाइन है ना, एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे इक्वल इंटरसेप्ट बना रहा है। इसका मतलब ये है, देखो जैसे ये वाई एक्सिस हो गया, ठीक है, और ये एक्स एक्सिस हो गया। तो जो देखो समझना, ये वाला कोऑर्डिनेट मान लो जीरो ए कॉमा जीरो है, इसको मान लो जीरो कॉमा बी है, ये लेंथ ए है, ये लेंथ बी है, तो इंटरसेप्ट फॉर्म में स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन क्या होता है बताओ, x upon A plus y upon B equal to one होता है। यहाँ पे क्या कह रहा है, पॉजिटिव एक्स और पॉजिटिव वाई को कट कर रहा है। चलो अगर नहीं भी वहाँ वो भी दिया रहा था तो भी अपन ये क्वेश्चन कर लेते हैं, कहीं भी कर देता तो ये देखो ये लेंथ हमेशा पॉजिटिव होता है, और जैसे बोलता है एक्स इंटरसेप्ट, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल जैसे ये वाई एक्सिस हो गया, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये कोऑर्डिनेट हो, हो गया माइनस टू कॉमा जीरो, तो इसका एक्स इंटरसेप्ट माइनस टू है, but length of x intercept two होगा, है ना। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि इक्वल इंटरसेप्ट बना रहा है, लेंथ नहीं कह रहा है, इंटरसेप्ट इक्वल है। तो हम कह सकते हैं ए का मॉड और बी का मॉड सेम नहीं है, यहाँ पे ए और बी सेम है, इक्वल इंटरसेप्ट बना रहा है ना, मतलब ए और बी सेम है, और यहाँ पे पॉजिटिव एक्स पे है तो मॉड भी सेम ही होगा, ठीक है ना। चलो तो यहाँ पे which makes equal intercept on the coordinate axis. Question में है एक सर्कल दिया हुआ है, उस सर्कल पे एक टेंजेंट ड्रॉ हुआ है, उस टेंजेंट का इक्वेशन निकालना है। जो टेंजेंट है वो कोऑर्डिनेट एक्सिस पे, मतलब एक्स एक्सिस पे और वाई एक्सिस पे इक्वल इंटरसेप्ट बना रहा है, है ना। तो देखो टेंजेंट का इक्वेशन यही होगा। अगर ये होगा तो ए और बी इक्वल है, तो मैं कह सकता हूँ x upon A plus y के अपॉन में भी तुम ए ही डाल दो, चलेगा, है ना, इक्वल टू वन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, x plus y equal to A, ये क्या टेंजेंट का इक्वेशन होगा, या हम कह सकते हैं x plus y minus A equal to zero, ये भी तो हो सकता है टेंजेंट का इक्वेशन, है ना। ए को इधर ले आए। अब सुनो, इस सर्कल का इक्वेशन क्या दिया हुआ है, सर्कल का इक्वेशन है x square plus y square plus four x minus four y plus four equal to zero. तो ध्यान दो, अगर सर्कल का जो जनरल इक्वेशन होता है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero, तो इसमें जो सेंटर होता है वो माइनस जी माइनस एफ होता है। तो जो x का कोफिशिएंट होता है वो टू जी होता है। यहाँ पे x का कोफिशिएंट क्या फोर है, तो फोर किसके इक्वल है, टू जी के इक्वल है। तो यहाँ से जी की वैल्यू कितनी आ गई, टू, है ना। सिमिलरली जो y का कोफिशिएंट होता है उसको टू एफ बोलते हैं, तो यहाँ पे y का कोफिशिएंट क्या है, माइनस फोर, तो minus four equal to two f, तो f की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू। तो इस सर्कल का सेंटर क्या होगा, माइनस जी, तो सेंटर जो होता है वो तो माइनस जी, तो जी अगर टू है तो माइनस जी क्या होगा, माइनस टू, और एफ माइनस एफ होता है, अगर एफ ही माइनस टू है तो माइनस एफ क्या होगा, टू। तो सेंटर, इस सर्कल का सेंटर क्या होगा, माइनस टू कॉमा टू, है ना, इस सर्कल का सेंटर हो गया। अच्छा, जनरल इक्वेशन अगर ये होता है तो सर्कल का जो रेडियस होता है ना, रेडियस होता है under root g square plus f square minus c. तो ये मान लो आर है, ये क्या है अपना रेडियस है आर। तो आर की जो रेडियस है, रेडियस की वैल्यू क्या होगी, under root g square plus f square minus c. तो देखो रेडियस निकाल लेते हैं यहाँ से, अच्छा, ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, रेडियस क्यों निकाल रहा हूँ, सेंटर क्यों निकाल रहा हूँ, अभी समझ में आ जाएगा। रेडियस क्या होगा, अंडर रूट जी स्क्वायर मतलब फोर, जी क्या है अपना टू है, टू का स्क्वायर फोर और एफ स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर भी फोर, माइनस सी, सी की वैल्यू कितनी है देखिए, ये जो कांस्टेंट टर्म होता है ये सी होता है, तो सी का वैल्यू क्या है, माइनस सी का वैल्यू फोर है, ये फोर फोर कट गया, तो under root two four, under root four का मतलब टू, तो इसका रेडियस कितना आ गया बच्चों, radius equal to two, radius क्या है इसका टू है। अब सुनो, अपने को टेंजेंट का इक्वेशन कह रहा है, तो टेंजेंट का इक्वेशन तो ये है ना, x plus y minus a equal to zero. इस टेंजेंट के इक्वेशन में क्या अननोन है, बस ए अननोन है, तो यहाँ पे अपना टारगेट है ए निकाल लें, है ना। देखो सा, सारा क्वेश्चन जितने भी ऑप्शन है x plus y, x plus y, x plus y, x plus y में दिया हुआ है, यहाँ पे भी देखो एक्स प्लस वाई है। अब ए कैसे निकालेंगे, तो सुनो मैं हिंट करता हूँ, फिर मैं रफ करूँगा, आप वीडियो पॉज करके खुद से करना आप लोग। सेंटर से किसी टेंजेंट पे जो ये लाइन मिलाते हैं तो ये क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, जहाँ पे टेंजेंट टच करता है सर्कल को, ये क्या है अपना परपेंडिकुलर। यहाँ छोटा दिख रहा होगा, मैं बता रहा हूँ ये परपेंडिकुलर का साइन बना रहा हूँ। तो किसी भी पॉइंट से किसी भी स्ट्रेट लाइन पे जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने आता है ना, वो हम लोग निकाल लेंगे, और वो किसके इक्वल होगा, यहाँ पे रेडियस के इक्वल होगा। मतलब इस सेंटर का डिस्टेंस इस स्ट्रेट लाइन से बोले तो इस टेंजेंट से कितना होगा, टू के इक्वल होगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इस सेंटर का डिस्टेंस इस स्ट्रेट लाइन से लगा देंगे और उसको टू के इक्वल कर देंगे, वहाँ से अपना ए आ जाएगा। आया समझ में, ए आ गया तो आंसर आ गया। वीडियो को पॉज करो और खुद करो, नहीं तो मैं तो बता ही रहा हूँ इसको रफ करके कीजिए, मैं रफ करता हूँ इसको। तो देखो अब कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। यहाँ से आप क्या कर लेंगे, इस सेंटर का डिस्टेंस मतलब अच्छा ये एम मान लो, तो ये सी एम किसके इक्वल होगा, रेडियस के इक्वल होगा, सी एम का लेंथ। सी एम क्या है, सेंटर की दूरी इस स्ट्रेट लाइन से, इस, इस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन क्या है, x plus y minus equal to zero. तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देंगे किसी भी पॉइंट का किसी स्ट्रेट लाइन पे, तो क्या होगा, minus two plus two minus a, है ना, मॉड के अंदर, और अपॉन में under root a square plus b square, a बोले तो एक्स का कॉफिशिएंट और बी बोले तो वाई का कॉफिशिएंट, तो one plus one equal to r, r क्या है अपना टू, है ना, ये प्लस टू माइनस टू कट गया, माइनस ए का mod upon root two, root two इधर आएगा तो टू रूट टू होगा, तो माइनस ए का मॉड मतलब ए, ए की वैल्यू कितनी आ गई टू रूट टू। तो इस टेंजेंट का इक्वेशन क्या आ गया, x plus y equal to a है, देखो सब में इक्वल है ना, या तुम कहीं भी ले, यहाँ भी ए का वैल्यू रख सकते हो, यहाँ भी, यहाँ पे रख देते हैं टू रूट टू, है ना, तो बस आंसर आ गया। देखो ए I triple E का सवाल था, बोले तो मेंस का ही सवाल था। ऑप्शन क्या हो गया, B for Babita is the correct answer, है ना, कर लो।
Now question number, question number कौन सा है अपना, 24 है, और ये सवाल जेईई मेन 2018 में आ चुका है। देखो इस सवाल से ना मैं कुछ, अ, कंसेप्ट एक बताऊंगा। ऐसा क्वेश्चन बराबर आता है, मतलब क्वेश्चन क्या दे देगा, एक सर्कल दे देगा, एक पैराबोला दे देगा, और एक लाइन, एक ही लाइन दोनों पे टेंजेंट का काम करेगा। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। एक पैराबोला दे देगा, एक एलिप्स दे देगा, और एक ही लाइन, एक कोई स्ट्रेट लाइन होगा वो पैराबोला पे भी टेंजेंट होगा और एलिप्स पे भी टेंजेंट होगा। हाइपरबोला दे देगा, एलिप्स दे देगा और दोनों पे टेंजेंट होगा। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। बट यहाँ पे तो अपना मेनली सर्कल का क्वेश्चन, सर्कल है हमारा जो जर्नी चल रहा है स्ट्रेट लाइन और सर्कल का, तो यहाँ पे हम लोग पैराबोला पे ही बहुत से बहुत, देखो सर्कल तो रहेगा इस सवाल में, ऐसा क्वेश्चन हम ये हम लोग नहीं करेंगे कि पैराबोला और एलिप्स देगा। तो ये वाला जो सवाल है, सर्कल है और पैराबोला है, एक स्ट्रेट लाइन है जो दोनों पे टेंजेंट है, मतलब कॉमन टेंजेंट है। कहने का मतलब कॉमन टेंजेंट के सवाल आते हैं बहुत। मेंस का ये फेवरेट टॉपिक है, कॉनिक सेक्शन का जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ये फेवरेट टॉपिक है, मेंस में देता ही है। कॉमन टेंजेंट का किसी ना किसी शिफ्ट में एक सवाल दे ही देगा। कॉमन टेंजेंट का ये 100% है। समझो ये सवाल क्वेश्चन लीक हो चुका है, आउट हो चुका है पहले ही, कॉमन टेंजेंट पे एक सवाल देगा किसी ना किसी शिफ्ट में मेंस के। तो देखिए क्वेश्चन में है एक टेंजेंट है, if the tangent at one comma seven to the curve this. अच्छा ये कर्व क्या है पता है आप लोग को? ये कर्व ना पैराबोला है, है ना, ये पैराबोला है। एक्स कल, कल के ही क्लास में मैं समझाया हूँ, हाँ, सिर्फ एक्स स्क्वायर हो और, और वाई लीनियर हो और एक्स क्वाड्रेटिक में हो तो वो पैराबोला होगा, आंख बंद करके बोल दो। या वाई स्क्वायर हो और एक्स लीनियर हो, एक्स की पावर वन हो, वो पैराबोला होगा। तो ये पैराबोला है। तो कहने का मतलब क्या है, एक सर्कल है, ठीक है, और एक पैराबोला है, ठीक है, ये एक मान लो पैराबोला है, ओके। अरे यार एक मिनट, मेरी ड्राइंग थोड़ी अच्छी नहीं है, ठीक है, वैसे मेरी हैंडराइटिंग भी अच्छी नहीं है ना। तो देखो एक सर्कल है, एक पैराबोला है। तो जो ये लाइन, ये पैराबोला का मान लीजिए इक्वेशन ये दिया हुआ है, x square equal to और वाई माइनस सिक्स, मान मत लो दिया हुआ ही है, ये है। टचेस द सर्कल, ये जो, uh, if the tangent to the parabola, parabola पे कोई एक पॉइंट है ए, पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है वन कॉमा सेवन। अच्छा वन कॉमा सेवन लाई कर रहा है क्या इस पैराबोला पे? हंड्रेड परसेंट लाई कर रहा है, रख के देखो सेटिस्फाई करेगा। एक्स का कोऑर्डिनेट वन रखो तो वन का स्क्वायर वन, और यहाँ पे सेवन रखो, seven minus six one, one equal to one, मतलब ये पैराबोला पे लाई कर रहा है। बस ऐसे ही मैं, वो तो करेगा ही, सवाल में दिया है तो मैं दिखा भी दिया। तो ये जो टेंजेंट लाइन है, मतलब जो पैराबोला पे है वो सर्कल को भी टच कर रहा है, तो सर्कल को टच कर रहा है मतलब सर्कल पे भी टेंजेंट है, है ना। सर्कल का इक्वेशन क्या है? सर्कल का इक्वेशन है x square plus y square plus sixteen x plus twelve y plus c equal to zero, ठीक है। ये सर्कल का इक्वेशन दिया हुआ है। तो इस सर्कल का सेंटर क्या होगा, अभी लास्ट क्वेश्चन में मैं समझा दिया हूँ। तो सर्कल का सेंटर ले लूँगा मैं minus G comma minus F, circle का क्या होगा, सेंटर होगा, है ना, सर्कल का सेंटर होगा। तो सेंटर हो गया अपना, जी का वैल्यू एट है तो माइनस एट माइनस सिक्स, ये अपना सेंटर हो गया minus eight comma minus six. आ रही है बात समझ में, है ना। अब सुनो, रेडियस भी निकाल के रख लेते हैं। रेडियस क्या होगा, रेडियस क्या होता है सर्कल का, under root G square plus F square minus C. तो R equal to under root G square, G क्या है माइनस एट, माइनस एट का square sixty four plus thirty six minus C. अरे सी तो सी ही है, सी का वैल्यू तो पता ही नहीं है। अच्छा क्वेश्चन में अपने को सी ही निकालना है ना, तो ये कितना होगा, हंड्रेड होगा ना, हंड्रेड माइनस सी, रेडियस अपना हंड्रेड माइनस सी आ गया। अब सुनो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। हम लोग क्या करेंगे, इस टेंजेंट लाइन का इक्वेशन निकाल लेंगे। लास्ट सवाल में जैसे एक क्वेश्चन किए थे इंटरसेप्ट वाले में, वैसा ही कुछ है, मतलब वैसा नहीं है, मतलब उसी टाइप का यहाँ पे सर्कल के लिए कंसेप्ट अप्लाई करेंगे। टेंजेंट लाइन का इक्वेशन निकाल लेंगे और ये टेंजेंट लाइन सर्कल के सेंटर से कितने डिस्टेंस पे होगा, आर डिस्टेंस पे होगा। तो वो हम अगर ये अपना एम है और ये तो ए है मान लो, तो सी एम इक्वल टू हम लोग वही करेंगे, सी एम लेंथ, सी एम का लेंथ are के इक्वल होगा, यही कंसेप्ट अप्लाई करके सी निकालेंगे। लेकिन अब बात है सर यहाँ पे टेंजेंट कैसे निकालेंगे, टेंजेंट का लेंथ कैसे, इक्वेशन कैसे निकालेंगे। लास्ट बार तो x plus y equal to A हो गया था, इस बार देखो कैसे निकालेंगे। सुनो, एक होता है टेन, चाहे मैं सर्कल की बात करूं, ध्यान देना, चाहे मैं पैराबोला की बात करूं, है ना, चाहे मैं एलिप्स की बात करूं, या चाहे मैं हाइपरबोला की बात करूं, ठीक है ना, इन सब में जो टेंजेंट का इक्वेशन होता है कौन से फॉर्म में, पॉइंट फॉर्म में, वो होता है t equal to zero. इन सब के लिए वैलिड है, सर्कल, पैराबोला, हाइपरबोला, एलिप्स, सबके लिए वैलिड है टेंजेंट का equation t equal to zero. T equal to zero ये जो है ये पॉइंट फॉर्म है। पॉइंट फॉर्म का मतलब होता है कि जैसे पैराबोला है, पैराबोला पे किसी पॉइंट पे वो पॉइंट दिया होगा आपको A, x one y one दिया होगा, तो इसका इक्वेशन, इस टेंजेंट का equation t equal to zero होगा। अब point t equal to zero क्या होता है, देखो जो भी कर्व होगा, चाहे सर्कल हो, पैराबोला हो, एलिप्स हो या हाइपरबोला हो, कोई भी कर्व हो, पॉइंट फॉर्म का मतलब होता है टी इक्वल टू जीरो का मतलब होता है एक्स स्क्वायर को रिप्लेस करना है एक्स एक्स वन से, वाई स्क्वायर को रिप्लेस करना है वाई वाई वन से, एक्स को रिप्लेस करना है x plus x one by two से, वाई को रिप्लेस करना है y plus y one by two से, है ना, यही रहेगा। और अगर क्वेश्चन में एक्स इंटू वाई भी हो गया इक्वेशन में, तो ये होगा x y one plus y x one upon two से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। यही वाला फंडा मैं अप्लाई करूंगा टेंजेंट का इक्वेशन निकालने के लिए, और टेंजेंट का इक्वेशन आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, पैराबोला है, है ना, तो पैराबोला है, यहाँ पे टेंजेंट का इक्वेशन क्या लिखूं मैं, टी इक्वल टू जीरो, जैसे equation of E O T, equation of tangent to parabola टू पैराबोला के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पॉइंट फॉर्म लगा दूंगा। क्यों पॉइंट फॉर्म लगा दूंगा? क्योंकि जिस पॉइंट पे टेंजेंट है वो पॉइंट पता है। पॉइंट फॉर्म लगा देंगे टी इक्वल टू जीरो, तो पॉइंट फॉर्म क्या होगा, देखो एक्स को रिप्लेस करेंगे एक्स एक्स वन से इक्वल टू वाई को रिप्लेस करेंगे y plus y one by two से इक्वल टू सिक्स। अब एक्स वन वाई वन क्या होता है, जो वो पॉइंट होता है जिस पे ये लाइन टेंजेंट होता है, वो पॉइंट, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो एक्स वन वन है और तो एक्स वन वाई वन की वैल्यू क्या है, देखो तो जरा, एक्स वन वाई वन क्या है, ये वाला पॉइंट है, एक्स वन की वैल्यू वन है और वाई वन की वैल्यू क्या है, सेवन है। तो यहाँ पे हम रख देंगे एक्स वन की वैल्यू वन, तो ये एक्स हो जाएगा equal to y plus seven by two plus, plus होगा ना यहाँ पे, ये क्या होगा यार, माइनस होगा ना, इक्वल टू लगा दिया मैं यहाँ पे, माइनस सिक्स, एलसीएम लो, टू को एलसीएम लेंगे तो टू इधर ले लेंगे, two x equal to y plus seven minus बारह। तो यहाँ से इक्वेशन क्या आ गया, two x minus y minus five होगा, तो इधर ले आओ, इधर आ जाएगा प्लस फाइव हो जाएगा। तो बच्चों ये जो आ गया ना, ये टेंजेंट का इक्वेशन आ गया। किसका इक्वेशन आ गया, टेंजेंट का इक्वेशन आ गया। कौन से टेंजेंट का इक्वेशन आ गया, इस पैराबोला पे। बट ये जो टेंजेंट है ना, इस सर्कल को भी देखो टच कर रहा है, कर रहा है ना, क्वेश्चन में ही कह रहा है ऐसा। तो इसका मतलब इस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन, सॉरी डिस्टेंस, इस सर्कल के सेंटर से कितने डिस्टेंस पे होगा, आर डिस्टेंस पे होगा, क्योंकि ये वाला जो लाइन है टेंजेंट पे भी, सर्कल पे भी टेंजेंट है। यहाँ पे हमने क्या कंसेप्ट यूज़ किया, टेंजेंट निकालने का। अगर कोई बच्चे ट्वेल्थ के होंगे तो वो टेंजेंट नॉर्मल जो ट्वेल्थ में ए ओ डी का चैप्टर है वो भी लगा के टेंजेंट का इक्वेशन निकाल लोगे, बट थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये कंसेप्ट भी अपना अच्छा है, ठीक है। तो C M equal to R हम लगा देंगे और अपना निकल जाएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, आपको, अ, ये रफ करता हूँ, ठीक है, ये लिख लो, फिर रफ करके करते हैं। तो सी एम इक्वल टू मैं क्या कर दूंगा, आर रख दूंगा। देखो सी एम का मॉड, मॉड का मतलब होता है जैसे म-, मतलब सी और एम के बीच का डिस्टेंस अगर मॉड लगा दिया तो सेंटर है ये, और, अ, सी एम मतलब इस स्ट्रेट लाइन का डिस्टेंस, इस पॉइंट का इस स्ट्रेट लाइन से डिस्टेंस क्या होगा, two into minus eight minus of minus y plus five upon under root a square plus b square, मतलब अंडर रूट टू का स्क्वायर फोर प्लस वन। ये मॉड किसके इक्वल होगा बच्चों, रेडियस। रेडियस क्या है, hundred minus c under root, है ना। मैं इसको रफ करता हूँ, इस सब फिगर की कोई ज़रूरत है नहीं, इसको रफ करके अपन सॉल्व करते हैं। तो माइनस एट इंटू टू कितना हो जाएगा, माइनस सोलह, माइनस सोलह प्लस छः प्लस एक अपॉन अंडर रूट फाइव। ये क्या दे रहा है अपने को, माइनस सिक्सटीन और छः पाँच ग्यारह, माइनस सोलह प्लस ग्यारह माइनस पाँच अपॉन रूट फाइव, है ना, का mod equal to hundred minus c का मॉड। देखो ये कितना बचेगा, पाँच का मतलब क्या है, five root five into root five, तो यहाँ से माइनस रूट फाइव बच रहा है, है ना, equal to hundred minus c. देखो ये माइनस मॉड को Minus five, minus root five का मॉड क्या होगा, रूट फाइव होगा, equal to hundred minus C का स्क्वायर रूट। अब यहाँ से स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे तो five equal to hundred minus C, तो C equal to hundred minus C five, तो सी इक्वल टू आ गया बच्चों नाइन्टी फाइव। तो देखिए कोई ऑप्शन है नाइन्टी फाइव अपना, हम्म, डी फॉर डायन है ना, D for dian is the answer, मतलब नाइन्टी फाइव होगा सी का वैल्यू। हमारा ये मेंस टू थाउजेंड एटीन का क्वेश्चन था। तो यही है ना, कंसेप्ट पता होगा ना, कंसेप्ट कब पता चलेगा, जब अभी मौका है। अभी एग्जाम और भी ज़्यादा कोविड की वजह से पोस्टपोन हो गया है, मोस्टली, uh, टू थाउजेंड, uh, सॉरी अगस्त वगैरह में एग्ज़ाम होने वाला है, तो आपके पास अच्छा मौका अभी प्रैक्टिस करो जितना ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। चलिए लिख कर लीजिए, लिखिए क्वेश्चन नंबर, अ, ट्वेंटी फाइव। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव करेंगे, यही देखिए जैसे लास्ट क्वेश्चन टू थाउजेंड एटीन mean में आया हुआ था, ये भी सवाल टू थाउजेंड एटीन मीन्स में आया हुआ क्वेश्चन है, है ना। इस क्वेश्चन से मैं कुछ रिवाइज करवाने के लिए क्वेश्चन लिया हूँ यहाँ पे। देखो जो ऑर्थो सेंटर, सरकम सेंटर और सेंट्रॉइड होता है किसी भी ट्रायंगल का, हमेशा कोलिनियर होता है, ये ध्यान रखना। क्या बोला मैं, मैं क्या बोला, देखो O for ortho centre, G for centroid, हमेशा सेंट्रॉइड को ना जी से डिनोट करते हैं, ठीक है, और सरकम सेंटर, यहाँ पे O stands for ortho centre, okay, G stands for centroid, है ना, और C stands for circum centre. अभी बच्चों अगर किसी बच्चे को ये पता नहीं है कि ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड, सरकम सेंटर नहीं होता है, तो मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ अभी, <laughs> क्योंकि यहाँ पे हमारा अभी मेन टारगेट है सवाल करना। अभी ये पढ़ाने लगेंगे तो हमारा जो मेन मोटिव इस क्लास का है वो पूरा नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो लेकिन I hope अब अगर आप लोग ये कुछ क्लास देख रहे होंगे तो ये आप लोग को पता होगा ऑर्थो सेंटर क्या होता है, सेंट्रॉइड क्या होता है, सरकम सेंटर क्या होता है। तो कैसा भी ट्रायंगल हो, हमेशा ऑर्थो सेंटर, सेंट्रॉइड और सरकम सेंटर कोलिनियर होता है, पहली बात, ठीक है, ये हमेशा होता है। और ध्यान रखना कि ये जो ऑर्थो, जो सेंट्रॉइड होता है ना, हमेशा बीच में होता है ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के। और जो सेंट्रॉइड होता है ना, ये टू इस टू वन में डिवाइड करता है। जो सेंट्रॉइड होता है वो ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर के मिल जोड़ने वाले लाइन को टू इस टू वन में डिवाइड करता है, इंटरनल सेक्शन। इसको याद कैसे रखेंगे सर? देखो याद कैसे रखना, मतलब मेरे कहने का मतलब है O G ratio, O G upon G C का रेशियो जो होगा ना हमेशा दो बटे एक होगा। अब इसको याद कैसे रखना है, देखो ओ एन जी सी से याद रखना है इसको। कैसे याद रखना है? ओ एन जी सी से इसको याद रखना है।
तो ये टू इज टू वन में इसको याद रखने का तरीका क्या है, ओ एन जी सी। ये जो ओ एन जी सी है, ये इसका फुल फॉर्म होता है oil and natural gas corporation, corporation, ठीक है ना, oil and national gas corporation. But अपने को उसकी, उसका कोई काम नहीं है। इस वर्ड से आप इसको याद रख सकते हैं, ओ एन जी सी। देखो ओ है इसमें, एन है और सी है। ओ फॉर ओ है, जी है और सी है। O for ortho centre, G for क्या होगा बताओ, जी फॉर सेंट्रॉइड और सी फॉर क्या होगा, सरकम सेंटर। यहाँ पे तो ओ से लेकर ओ से जी पे जाने में मुझे दो कदम चलना पड़ रहा है और जी से सी पर जाने में मुझे एक कदम चलना पड़ रहा है। बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कंसेप्ट याद रखना। मैं इसी कंसेप्ट को याद करवाने के लिए मैं ये क्वेश्चन लिया हूँ। हमेशा ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर को जो जी होता है टू इज टू वन में डिवाइड करता है, याद रखना। भूल जाओगे टू इज टू वन या वन इज टू टू, तो ओ एन जी सी याद रखना, oil and national, oil and natural gas corporation. O से लेकर जी में जाने मुझे दो कदम चलना पड़ रहा है। देखो दो लेटर, एक और दो, और यहाँ से एक ही, ठीक है। ये कंसेप्ट याद रखना, इसको लिख लो। इसी कंसेप्ट का मैं यूज़ करूँगा इस सवाल को करने में, ठीक है ना। इसको लिख लीजिए पहले, इसको नोट करके लिख लो, ओके, नोट करके इसको लिख लो, यहाँ पे सवाल में ही लिख लो, रिवीजन में। अच्छा, क्वेश्चन जब करते हो ना तो क्वेश्चन जो आपका एक प्रैक्टिस कॉपी बना रहे हो उसमें सवाल भी लिखा करो, ऑप्शन भी लिखा करो, फिर सॉल्यूशन किया करो। जब आप दोबारा जब रिवाइज करोगे तो सिर्फ क्वेश्चन पढ़ना है और रफ कॉपी में करते जाना है, क्वेश्चन करना है रफ में करना, आपको एक कॉपी तैयार हो जाएगा, है ना। अभी बहुत टाइम है, अगस्त में एग्जाम हो सकता है, कोविड की वजह से पोस्टपोन हो गया है। मिड ऑफ अगस्त, मतलब दस अगस्त के बाद ही होगा एग्जाम, या फिर अगस्त के बाद सितंबर होगा एग्जाम, ठीक है ना। तो पूरा एकदम अच्छे से एग्जाम देना है, प्रैक्टिस जम के करना है। इसको लिखिए, लिख लिए। चलो अब देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, let ortho centre and centroid of a triangle. अच्छा क्या दिया हुआ है, ऑर्थो सेंटर दिया हुआ है और सेंट्रॉइड दिया हुआ है, मतलब ओ दिया हुआ है और जी दिया हुआ है, ठीक है। If C is the circum centre of this triangle, किसी एक ट्रायंगल का सी क्या सरकम सेंटर है। ऑर्थो सेंटर कितना दिया हुआ है, माइनस थ्री कॉमा फाइव दिया हुआ है। सेंट्रॉइड कितना दिया हुआ है, थ्री कॉमा थ्री दिया हुआ है। तो सरकम सेंटर इसका फाइंड आउट करना है। और if C is the circum centre of this triangle then the radius of this triangle having segment A C as diameter. अच्छा ए क्या है, अच्छा ए अपना है, ए सेंट्रॉइड है। तो देखो ए ऑर्थो सेंटर है ना, ये ए है, ऑर्थो सेंटर यहाँ पे अपन ए से क्वेश्चन वाला डिनोट कर रहा है और सेंट्रॉइड को बी से डिनोट कर रहा है। मैं ये ओ जी सी लिख लिया हूँ, अपन को ओ जी से यूज टू है, लेकिन क्वेश्चन वाला ए को ए से डिनोट कर रहा है ऑर्थो सेंटर को और बी से डिनोट कर रहा है सेंट्रॉइड को, है ना। और if C is the circum centre, अच्छा सरकम सेंटर को तो सी से ही डिनोट कर रहा है। तो रेडियस बताना है, then the radius of this triangle, triangle triangle होगा या सर्कल होगा, एक मिनट में चेक कर लूँ क्वेश्चन।
ट्रायंगल नहीं सर्कल होगा ना, सर्कल होगा, प्रिंटिंग मिस्टेक था, ठीक है ना। Then the radius of this triangle having line segment A C as diameter, मतलब ए सी क्या होगा डायमीटर, तो उसका रेडियस पूछ रहा है। Then the radius of this circle having A C as diameter, तो जो ए सी का लेंथ होगा ना उसका हाफ ले लेंगे तो आंसर आ जाएगा रेडियस। तो ए सी का लेंथ कैसे निकालेंगे, देखो ये ए पता है और अगर मुझे सी का कोऑर्डिनेट भी पता चल जाएगा तो डिस्टेंस फार्मूला से हम ए सी निकाल लेंगे। तो सी क्या होगा, देखो सी हम मान लेते हैं क्या है, ये अल्फा कॉमा बीटा है, अल्फा कॉमा बीटा है मान लिए। तो अपने को पता है ना ये टू इस टू वन में डिवाइड होता है, है ना, तो सेक्शन फार्मूला लगा दो, ये इधर मल्टीप्लाई होता है, ये इधर मल्टीप्लाई होता है, आता है ना सेक्शन फार्मूला। तो देखो ये थ्री किसके इक्वल होगा, मतलब जो डिवाइड करता है थ्री किसके इक्वल होगा, minus three into one plus, कैसे निकालते हैं section formula, minus three multiply होगा वन से, फिर ये अल्फ़ा मल्टीप्लाई होगा टू से, टू अल्फ़ा अपॉन क्या करेंगे टू प्लस वन कर देंगे, तो यहाँ से हो जाएगा ये three equal to two alpha minus three upon three, ये थ्री इधर आ जाएगा तो nine equal to two alpha minus three, तो टू अल्फ़ा इक्वल टू बारह, तो अल्फ़ा की वैल्यू आ गई सिक्स, है ना, अल्फ़ा की मतलब सी का एक्स कोऑर्डिनेट सिक्स आ गया, ठीक है। सिमिलरली अब वाई कोऑर्डिनेट निकालते हैं, सी का एक्स कोऑर्डिनेट कितना आ गया है, सिक्स आ गया है। सिमिलरली वाई कोऑर्डिनेट निकालते हैं, चलो वाई कोऑर्डिनेट के लिए इसको रफ कर दूं। नाउ एक और तरीका बताऊंगा, ये तरीका पहले देख लो। अल्फा बीटा कैसे निकालेंगे, देखो ये फाइव का मल्टीप्लाई वन से करेंगे, five into one plus beta का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो two beta upon two plus one किसके इक्वल होगा, थ्री के इक्वल होगा, है ना। वाई कोऑर्डिनेट जो डिवाइड करता है थ्री के इक्वल, तो five plus two beta equal to nine, तो टू बीटा इक्वल टू हो गया फोर, बीटा इक्वल टू आ जाएगा अपना टू, तो ये कोऑर्डिनेट क्या आ गया टू। अब बच्चों एक काम करो, आप ए सी का लेंथ निकाल सकते हो क्या, ए सी का लेंथ मैं रफ कर रहा हूँ, इसको लिख लो पॉज करके वीडियो को। ए सी का लेंथ निकाल सकते हो क्या, कैसे, डिस्टेंस फार्मूला से। चलो अब ए सी निकालते हैं, ए सी का लेंथ। तो ये होगा अंडर रूट माइनस थ्री और माइनस सिक्स, माइनस नाइन का होल स्क्वायर, तो ये हो गया एटी वन। मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, जी का तैयारी कर रहे हो, इतना तो समझ में आ रहा होगा। Minus three minus six minus nine का स्क्वायर एटी वन, और five minus two three, three का स्क्वायर नाइन हो गया, तो ये आ गया नाइन्टी, है ना। चलिए तो ये अपना डायमीटर कितना, अच्छा नाइन्टी को हम लिख सकते हैं क्या, थ्री स्क्वायर रूट टेन, है ना। तो अपना इसका तो ये डायमीटर कितना आ गया, डी फॉर डायमीटर, डायमीटर इतना आ गया, तो आर फॉर रेडियस कितना आ जाएगा, three square root ten upon two. Option check करो, थ्री स्क्वायर रूट, अच्छा ये फाइव है ऑप्शन, क्या कुछ गड़बड़ कर रहे हैं क्या, नहीं, आंसर तो कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहे हैं ना, हम्म, ठीक है, चलो देखते हैं ना, करते हैं। अच्छा ये अपॉन में टू, ये डायमीटर ऑप्शन देखो ऐसा नहीं है, ठीक है, ऑप्शन इस फॉर्म में है ना। हम्म, एक काम करते हैं, देखो ध्यान से, थ्री, ये टू अंदर क्या बन के जाएगा, चार बन के जाएगा, है ना, टू अंदर क्या बन के जाएगा, चार बन के जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर, तो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा थ्री, ये पाँच टू फाइव जा टू टू जा, तो ये थ्री स्क्वायर रूट के अंदर फाइव बाई टू, है ना, तो रेडियस की क्या वैल्यू आ गई, थ्री इंटू अंडर रूट में फाइव बाई टू, है ना, ये अपना आंसर आ गया। चलिए ऑप्शन है कोई क्या, yes, C is the correct answer, है ना, C for Chandni is the correct answer, है ना, मेंस का सवाल था। चलिए करिए। चलो बच्चों इसका एक और मेथड मैं बोला जिससे बताऊंगा, तो चलो देखते हैं क्या है मेथड। कुछ नहीं, ये कंसेप्ट बस देखो क्या है अपना, A B is to B C क्या होगा, टू is to one होगा। आपको ए बी का लेंथ निकल जाएगा क्या, ए बी का लेंथ कितना होगा, अ, अच्छा एक काम करते हैं, ए बी बटे बी सी कितना होगा, दो बटे एक, तो हम कह सकते हैं क्या, जो बी सी होगा वो ए बी का हाफ होगा, है ना, ए बी का हाफ होगा, बी सी जो होगा, ए बी का हाफ होगा, sorry, A B by two ना, A B by B C को, हाँ ठीक है, ए बी का हाफ होगा। तो ए बी का लेंथ निकाल लो डिस्टेंस फार्मूला से निकाल लो, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ए बी का लेंथ हो जाएगा माइनस थ्री माइनस नाइन का स्क्वायर एटी वन। चलो ए बी का लेंथ हो जाएगा यहाँ से minus three minus thirty six plus और फोर फोर्टी, स्क्वायर रूट फोर्टी, ये टेन रूट टू, टेन, ये हो जाएगा टू रूट टेन, है ना, टू रूट टेन हो जाएगा। तो बी सी की value two root by two, तो बी सी की वैल्यू रूट टेन आ गई, बी सी की वैल्यू क्या आ गई, अंडर रूट टेन आ गई, है ना। तो देखो अब बी सी की वैल्यू आ गई, ये लेंथ भी पता है, ए बी लेंथ भी पता है, ए बी लेंथ कितना है अपना, देखो ए बी लेंथ है अपने पास टू रूट टेन, है ना, और बी सी लेंथ कितना है रूट टेन, तो अपना, अ, ए सी लेंथ कितना होगा, ए सी टोटल कितना हो जाएगा two root ten plus root ten, तो ए सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बताइए, थ्री रूट टेन आ जाएगी ना, अभी जैसे हम लोग निकाले थे, है ना। तो ए सी बाई टू कितना आ जाएगा, ए सी बाई टू ही तो रेडियस है अपना, क्योंकि ए सी डायमीटर है, three root ten by two, इसको सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा three under root five by two, है ना। देखो जैसा कि ये दिया हुआ है, आ रहा है समझ में। तो हम लोग, अ, इस मेथड से भी कर लिए और डिस्टेंस फार्मूला से भी कर लिए, लेकिन ये सब तो ठीक है, ये सब तो कोई भी कर लेगा। जो अपना जो मेन टारगेट था यहाँ सीखना कि ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर को जो सेंट्रॉयड होता है जी टू इज टू वन में डिवाइड करता है, O N G C, O से जी जाने में ओ से एन फिर एन से जी, इसलिए दो याद रखेंगे और जी से सी एक कदम, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं, लिख लीजिए।
Now question number twenty six, twenty six number question देखिए, <clears throat> सॉरी <clears throat> एक minute, question number twenty six A I triple E two thousand four में आ चुका है, मतलब मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है, पहले मेन ही था ए आई ट्रिपल ई। तो, अ, क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं और समझाते हैं। देखो क्वेश्चन में क्या है, पहले ये पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है the intercept on the line this by the circle this. एक सर्कल है, कोई एक सर्कल है, ठीक है। सर्कल का इक्वेशन क्या दिया हुआ है, X square plus Y square minus two X equal to zero. इस सर्कल के द्वारा किसी लाइन पे ना इंटरसेप्ट कट रहा है, कोई लाइन बन गया, उसके लेंथ ए बी को सर्कल काट रहा है। कह रहा है ना the intercept on the line this by the circle this is A B. The intercept on the line this Y equal to X by the circle this is A B. तो ये अपना ए हो गया और ये अपना क्या हो गया, बी हो गया। तो अब अपने को एक ऐसा circle, then the equation of the circle, एक ऐसे सर्कल का इक्वेशन निकालना है जिसके लिए ये जो ए बी है ना डायमीटर का काम कर रहा है। ए बी किसका काम कर रहा है, डायमीटर का काम कर रहा है, है ना। ए बी किसका काम कर रहा है बच्चों, डायमीटर का काम कर रहा है। ए बी किसका काम कर रहा है, डायमीटर का। कौन से सर्कल का, उसको मैं डॉटेड सर्कल बना देता हूँ, ठीक है। ये जो डॉटेड सर्कल है ना, ये अपना रिक्वायर्ड सर्कल है, है ना, रिक्वायर्ड सर्कल है, जिसके लिए ए बी किसका काम कर रहा है, डायमीटर का। तो अगर हम लोग ए बी का कोऑर्डिनेट निकाल लेंगे तो हम लोग क्या निकाल लेंगे, एंड ऑफ डायमीटर निकाल लेंगे और एंड ऑफ डायमीटर का कंसेप्ट अप्लाई कर देंगे, है ना। तो देखिए ये एक इक्वेशन है और एक इक्वेशन ये है। क्या मैं इन दोनों को सॉल्व करूंगा तो दो इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, अगर क-, दो दिए गए कर्व के इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो जो भी एक्स वाई की वैल्यू आती है वो उन दोनों कर्व का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आता है जिन दो कर्व को सॉल्व करते हैं। एक कर्व है अपना y equal to X straight line और एक कर्व ये है, है ना। अच्छा, कर्व का मतलब स्ट्रेट लाइन भी एक कर्व ही होता है, स्ट्रेट पाथ, स्ट्रेट कर्व होता है, है ना। कर्व का मतलब हमेशा स्टूडेंट को लगता है ये सर टेढ़ा सा कुछ, ऐसा नहीं, ये स्ट्रेट लाइन भी एक कर्व है, बट इसको बोलेंगे कि स्ट्रेट कर्व है। आ रही है बात समझ में, ठीक है ना। तो देखो, तो यहाँ पे from first and second, from first and second we get, क्या मिलता है भैया फर्स्ट और सेकंड से? देखो सेकंड में अपने पास क्या है, y और x equal है, तो यहाँ पे हम सेकंड में रख देते हैं y की जगह पे x, तो ये x square plus y की जगह पे x रखेंगे तो x square minus two x equal to zero होगा, है ना। तो ये क्या होगा, two x square minus two x equal to zero, two x common ले लो, तो यहाँ x minus one equal to zero, तो यहाँ से एक x की वैल्यू जीरो आ रही है और एक बार x की वैल्यू क्या आ रही है, वन आ रही है। क्या आ रही है, एक x की वैल्यू जीरो आ रही है और एक बार x की वैल्यू। तो अगर मैं, अगर x की वैल्यू जीरो है तो एक बार x की वैल्यू जीरो है तो y भी जीरो आएगी क्योंकि दोनों इक्वल है, है ना। और एक बार x वन है तो y भी क्या होगा, वन होगा। तो इसका मतलब अगर हम एक a को जीरो जीरो ले लेते हैं तो b को क्या लेना पड़ेगा, वन कॉमा वन लेना पड़ेगा। अब हम लोग ए बी को डायमीटर मानते हुए जो सर्कल, जो ये डॉटेड सर्कल है, इसका इक्वेशन क्या होगा डायमेट्रिक फॉर्म में। तो सुनो मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूँ।
किसी भी सर्कल का अगर एंड ऑफ डायमीटर मुझे पता है ए और बी, अगर ये है एक्स वन वाई वन और ये बी है एक्स टू वाई टू, तो सर्कल का इक्वेशन, ये जो सर्कल है इसका इक्वेशन हो जाएगा x minus x one into x minus x two, है ना, plus y minus y one into y minus y two. देखो एक बार रिवाइज करके आप लोग आए हो और मैं क्लास में कंसेप्ट भी रिवाइज करवाते जा रहा हूँ, तो बहुत अच्छे से अपनी तैयारी हो रही है, है ना। एक इक्वे-, ये होता है सर्कल का इक्वेशन। तो अपना एक्स, ये मैं रफ कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस सर्कल का इक्वेशन बनाऊंगा। तो एक्स वन अगर ये है अपना एक्स वन वाई वन और इसको मान लो अपना क्या है, ये अपना क्या है एक्स टू वाई टू है, तो सर्कल का इक्वेशन क्या होगा, x minus x one into x minus x two plus y minus y one into y minus y two equal to zero. इसको सॉल्व करो, ये क्या होगा, x square minus x plus y square minus y equal to zero, है ना। तो सर्कल का इक्वेशन क्या आ गया, एक्स स्क्वायर, रिक्वायर्ड सर्कल का equation x square plus y square minus x minus y equal to zero. आया समझ में क्या? तो ऑप्शन है कोई x square y square minus x, हाँ A for Anjali is the correct answer या Anuradha is the correct answer, ठीक है ना। ए है अपना ऑप्शन ए यहाँ पे सही आंसर है, है ना। अच्छा ये लिख लो, अब आज के क्लास के लिए इतना ही क्वेश्चन करेंगे, लेकिन मैं ना इसका अगर एक्चुअल डायग्राम हम एक चीज़ बता देता हूँ तभी क्लास से, से जाना आप लोग। अगर मैं इसका एक्चुअल डायग्राम बनाऊंगा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना के, तो अपने को ना एक, एक इसका एक कोऑर्डिनेट ये जीरो जीरो देखना फाइन पता चल जाएगा। तो इसको पहले लिख लो। अच्छा वो मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप ना थोड़ा सा विजुअलाइज भी करना सीखो। कहीं पे कैलकुलेशन थोड़ा लेंदी होगा तो कैसे भी करके मैं जुगाड़ करके अपन विजुअलाइज भी कर सकते हैं। जुगाड़ कब है, जब अपने से नहीं हो रहा है, है ना। पहले तो ये लिख लो फिर बताता हूँ वो चीज़ मैं। तो देखो वो क्या कहेगा, जैसे मान लो अपना वाई एक्सिस ये हो गया और ये एक्स एक्सिस है, तो सर्कल का इक्वेशन क्या है, देखो जरा सर्कल का इक्वेशन, सर्कल बनाएंगे यहाँ पे x square plus y square minus two x equal to zero. देखो आ, सर्कल का जो सेंटर है ना अपना, जी का वैल्यू क्या है अपने पास वन और एफ का वैल्यू जीरो, तो सेंटर क्या होता है माइनस वन कॉमा जीरो, तो माइनस वन कॉमा जीरो यहाँ पे कहीं होगा। और रेडियस क्या होगा, under root g square plus f square minus c, तो सिर्फ जी है, तो ये अपना ये सर्कल जो बनेगा ना, बनाता हूँ रुको एक मिनट, जो अपने पास सर्कल बनेगा। अच्छा, अ, जी का वैल्यू माइनस वन है तो माइनस जी तो वन होगा ना, हाँ इधर बनेगा सर्कल, है ना, ये सर्कल बन गया। और लाइन क्या है, y इक्वल टू एक्स, तो y इक्वल टू एक्स तो ये है, ये है ना y इक्वल टू एक्स आता है ना, y इक्वल टू एक्स बनाने बन गया। तो देखो एक एंड पॉइंट, हम दोनों इस सर्कल और इस लाइन का एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देखो, अगर मैं एक्चुअल फिगर बनाता तो बन जाता, लेकिन बी निकालने के लिए आप लोग को ना इसको सॉल्व ही करना पड़ता जो हम लोग किए हैं जिस तरीके से। तो बस ये मैं बता दिया कि देखो इस टाइप से भी एक कोऑर्डिनेट निकल सकता था, लेकिन बी के लिए हमको फिर सॉल्व ही करना पड़ता। तो बात क्या, फ़ायदा क्या, फ़ायदा इतना ही कि थोड़ा बहुत अपने को आइडिया हो रहा है, अच्छा ऐसे ग्राफ बनाएंगे तो कहीं कैलकुलेशन ईजी भी बनाने की कोशिश हो तो बना सकते हैं, है ना। तो इस क्लास में 26 क्वेश्चन तक हम लोग किए हैं अभी तक, है ना। कहाँ से स्टार्ट किए थे, 21 से स्टार्ट किए थे शायद।
तो अगले क्लास में हम लोग क्वेश्चन और भी करेंगे, तो बने रहना मेरे साथ और ये लिख लो क्वेश्चन। और जो एक क्वेश्चन मैं दिया हूँ जो ए आई ट्रिपल ई दो हज़ार ग्यारह में आया था, कमेंट करके बताना उसका आंसर। मैं उसका आंसर नहीं बताया हूँ, ऑप्शन दे दिया हूँ, ठीक है। आज के लिए इतना ही, bye, have a nice day.